नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल Motor Soul में। आज हमारे साथ जो गाड़ी है, इस गाड़ी का नाम Tata Tiago NRG है। आज हम इस गाड़ी के बारे में जानेंगे, इसके फीचर्स जानेंगे, स्पेसिफिकेशंस के बारे में मैं आपको बताऊंगा, गाड़ी के एक तरीके से आपको रिव्यू दिया जाएगा। यह Tata Tiago NRG का फ्रंट लुक है। आप देख सकते हैं कि गाड़ी में नॉर्मल बेसिक टियागो से काफ़ी चेंज किया गया है। ये एक क्रॉसओवर गाड़ी है। गाड़ी का फ्रंट देख सकते हैं, ये क्लैडिंग दी गई है और फुल गाड़ी को कवर किया गया है ब्लैक क्लैडिंग से। इसके अलावा गाड़ी में हेलोजन लैम्प्स हैं, इसके अलावा गाड़ी में फॉग लैम्प्स भी दिए गए हैं और अगर हम गाड़ी को ध्यान से देखें तो हमें रूफ रेल्स भी दिए गए हैं। कभी-कभी यह होता है कि हम अपनी गाड़ी को बहुत दूर पार्क कर देते हैं और हमें पता नहीं होता हमारी गाड़ी कहाँ है। तो गाड़ी की कीज़ में एक फ़ीचर दिया गया है लाइट का। अगर हम इसको प्रेस करेंगे तो आप देख पाएंगे कि ये गाड़ी की लाइट जल जाएंगी, तो आप दूर से ही इसको पहचान सकते हैं कि ये आपकी ही गाड़ी है। अब हम Tata Tiago NRG के एलॉयज़ को देखेंगे। ये दरअसल एलॉयज़ नहीं है, ये रिम बेस्ड एलॉयज़ हैं और ये गाड़ी के दोनों मॉडल्स में सेम तरीके से ही एलॉयज़ आएंगे। और अगर हम इसके टायर्स की स्पेसिफिकेशन अगर ध्यान से देखें तो स्पेसिफिकेशन है one seventy five oblique sixty R fifteen, पंद्रह इंचेस के ये रिम बेस Tiago NRG की है और गाड़ी में कीलेस एंट्री दी गई है, जिसे मैं बताऊंगा आपको कि किस तरीके से यूज़ किया जाता है। आपके हाथ में कीज़ हैं या जेब में कीज़ हैं, आपको बस यहाँ पे एक बटन है जो प्रेस करना है, एक अलार्म बजेगा और आप गाड़ी के अंदर इजीली जा सकते हैं। आइए अब चलते हैं Tata Tiago NRG के अंदर। अगर गाड़ी के डोर की बात करें तो ये काफ़ी हैवी है और अब आप interior देखिए गाड़ी का कि किस तरीके से गाड़ी का interior है।
अब हम आ गए हैं Tata Tiago NRG के अंदर। ये इसका interior है, ये डैशबोर्ड और ये मीटर कंसोल। यह Tata Tiago NRG के पावर विंडोज़ हैं। ये दोनों बैक के, ये फ्रंट के और ये दोनों बैक के कंट्रोल करने के पावर विंडोज़ लॉक हो जाते हैं। अगर हम इस बटन को प्रेस करेंगे तो गाड़ी में अगर कोई भी जना पीछे बैठा है तो आप चाहते हैं कि वो गाड़ी के विंडोज़ ना खुले तो आप इसको प्रेस कर सकते हैं। इसके अलावा इसके ऊपर आएंगे तो गाड़ी अगर आप यहाँ से लॉक करते हैं तो गाड़ी लॉक हो जाएगी। ये रहा Tata Tiago NRG का मीटर कंसोल। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। आ, मतलब ये डेटल, एक तरीके से डेटल मीटर है। आपको ट्रिप ए, ट्रिप बी और आपका जितना डिस्टेंस टू एम्प्टी है वो सारा आपको दिखाया जाएगा इधर। इसके अलावा इसके स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स दिए गए हैं। ये ब्लूटूथ का कंट्रोल है। इसके अलावा प्लस माइनस और बैकवर्ड फॉरवर्ड, यहाँ पे फ़ोन उठाने के लिए, यहाँ फ़ोन डिस्कनेक्ट करने के लिए, ये सारे फीचर्स आपको दिए गए हैं। और यहाँ पे वॉइस कमांड भी दिया गया है, तो आप अगर कुछ बोलते भी हैं तो गाड़ी आपकी आवाज़ सुनेगी और आप अगर आपका फ़ोन ब्लूटूथ से कनेक्टेड है तो वो इजीली आपकी आवाज़ पहचान के उसको कमांड दे सकती है। अब हम ये देखेंगे गाड़ी के ओ आर वी एम्स के कंट्रोल। अगर आ, मैं इस पर्टिकुलर कंसोल को नीचे प्रेस करूँगा तो ओ आर वी एम्स बंद हो जाएंगे और अगर मैं इसको नीचे वापस प्रेस करूँगा तो ओ आर वी एम्स ओपन हो जाएंगे। ये राइट के ओ आर वी एम का कंसोल है और ये लेफ़्ट के ओ आर वी एम का कंसोल है। बात करते हैं गाड़ी के लाइटिंग कंट्रोल्स के बारे में। तो यहाँ पे अभी गाड़ी के लाइटिंग्स ऑफ हैं। यहाँ पे आ, गाड़ी के पार्किंग लाइट जल जाएंगी, इसके बाद गाड़ी की मेन लाइट जल जाएंगी और ये हम गाड़ी की लेवलिंग सेट कर सकते हैं कि हमें आ, गाड़ी की जो जब रात में हम गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी की जो लाइटिंग है वो थोड़ी सी ऊपर होनी चाहिए या नीचे होनी चाहिए, वो हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। और नीचे करेंगे तो हम इंडिकेटर्स ऑन हो जाएंगे और ऊपर करेंगे तो भी हमारे राइट के इंडिकेटर्स ऑन हो जाएंगे। यहाँ पर गाड़ी के वाइपर कंट्रोल्स दिए गए हैं और अगर मैं यहाँ पे प्रेस करूँगा तो वाटर स्प्लैश होगा यहाँ ऊपर कांच पे। और उसके बाद अगर मैं आ, सिंगल टाइम करना चाहता हूँ तो मुझे बस इतना ही करना पड़ेगा और अगर मैं मुझे कोई स्पीड तय करनी है तो मैं इसको ऊपर करता जाऊँगा और अगर कम स्पीड करनी है तो वो नीचे ही रहेगा। आइए अब चलते हैं गाड़ी के म्यूज़िक सिस्टम की तरफ, जो है हरमन का म्यूज़िक सिस्टम। और सबसे पहले मैं आपको गाड़ी की सेटिंग्स कुछ दिखा देता हूँ। व्हीकल सेटअप में जाएं तो पार्क असिस्ट और अप्रोच लैंप्स। अप्रोच लैंप्स मतलब हो गया कि गाड़ी आपकी कहीं दूर खड़ी है और मैं मुझे पता नहीं, मतलब आपको पता नहीं कि आपकी गाड़ी कितनी दूर है, तो आप इसके जो कीज़ हैं, कीज़ में ये ऑप्शन जो मैंने आपको बताया था कि आप इसको प्रेस करेंगे तो आपकी गाड़ी की हेडलाइट्स जल जाएंगी। तो आप इस पर्टिकुलर को 30 सेकेंड और 60 सेकेंड्स के लिए सेट कर सकते हैं।
अब हम चलते हैं ऑडियो सेटअप की तरफ, जिसमें हम बेस, मिडल, ट्रेबल और balance and fader audio preset कर सकते हैं। और उसके बाद हम वापस हम देखेंगे फ़ोन सेटअप में, जिसमें पेयर डिवाइस मीन्स आप ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं। पेयर डिवाइस मीन्स ऑलरेडी जो कनेक्टेड, मतलब इस, इस सिस्टम के साथ जो ऑलरेडी कनेक्टेड हो चुके हैं पहले, वो दिखाएंगे। डिवाइस की विजिबिलिटी, एसएमएस अलर्ट नोटिफिकेशन और कॉन्फ़िगर ऑटो एसएमएस, ये सारे फीचर्स इसमें दिए गए हैं। अब हम बैक जाके जनरल सेटअप में जाएंगे, जिसमें डेट, टाइम, 24 आवर फॉर्मेट या 12 आवर फॉर्मेट, वो सब हम कर सकते हैं। या आप अगर चाहते हैं कि मैं पूरा ही सेटअप नॉर्मल फैक्ट्री से जब गाड़ी निकलती है तो वो हो जाए, तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद थीम्स, थीम्स मतलब हो गई जो म्यूज़िक सिस्टम है ये उसकी थीम्स है। जैसे मैं ब्लू कर दूंगा तो आप देख पाएंगे कि अभी इसका थीम ब्लू हो जाएगा, और पिंक करूंगा तो ये पिंक थीम हो जाएगी। सो गाड़ी का कलर ग्रीन है तो ऑब्वियसली मैं इसको ग्रीन पे क्लिक करता हूँ, क्योंकि गाड़ी का रिदम बना रहना चाहिए। अब मैं आपको म्यूज़िक सिस्टम की वॉइस सुना देता हूँ कि किस तरीके की साउंड क्वालिटी है इसकी।
तेरे हाथों में ओ सुबह की मेहंदी झलक रही है आजा।
गाड़ी में चार स्पीकर्स और चार ट्विटर्स दिए गए हैं। चारों डोर्स में चार स्पीकर हैं, दो फ्रंट में ट्विटर्स यहाँ दे रखे हैं और दो बैक के डोर्स पे ट्विटर्स दे रखे हैं। सो टोटल चार स्पीकर्स हैं। तो गाड़ी की साउंड क्वालिटी काफ़ी ही बेहतर है, पहले से बहुत बेहतर है। कुछ कंट्रोल्स के बारे में और बताता हूँ आपको। ये है हैजार्ड लाइट, इसको प्रेस करेंगे तो आपकी इस तरीके से लाइट आपको शो होने लगेगी। और इसके बाद यहाँ पे हम जाएंगे तो ये फॉग लैम्प का बटन है, ये डिफॉगर का बटन है जो पीछे वाले कांच में दिया गया है। ये गाड़ी को लॉक अनलॉक करने का बटन है, ये बूट स्पेस का बटन है। गाड़ी के बूट स्पेस की बात करें तो मैंने आगे से बटन प्रेस कर दिया था, जो मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है। तो गाड़ी का जो बूट स्पेस है 242 लीटर है, जो कि नॉर्मल टियागो जितना ही है, बट इसको हम दिए गए हैं। ये गाड़ी का किस तरीके से आपको हवा आनी चाहिए वो दिया गया है कि आपके फेस पे आनी चाहिए, आपके फेस और लेग्स दोनों पे आनी चाहिए, केवल लेग्स पे, आपके विंडो जो सामने वाला फ्रंट कांच है उस पे और आपके पैर में। और ये दो कंट्रोल्स और दिए गए हैं। इसके अलावा आप यहाँ देखेंगे ये एयर वेंट है, मीन्स आपकी हवा का जो स्पीड है वो बढ़ा सकते हैं। जैसे आप साउंड सुन सकते हैं, जैसे मैंने बढ़ा दिया है इसको दो पे, तो आप साउंड देख सकते हैं, इसकी साउंड आ रही है।
और इसके बाद यहाँ ये एसी का कंट्रोल है। तो अगर आप जिस जितना इसको ऊपर करेंगे तो ये गर्माहट ज़्यादा देगा और नीचे करेंगे तो ये ठंड ज़्यादा रहेगा। अभी जैसे देख सकते हैं ये गाड़ी का गियर सिस्टम है। गाड़ी में दो गियर सिस्टम्स आते हैं, पहला Manual, दूसरा ऑटोमेटिक। Manual फाइव स्पीड है और एक रिवर्स गियर है और ऑटोमेटिक और पेट्रोल दो वेरिएंट ही आते हैं। इसके अलावा इसका कोई और अलग वेरिएंट नहीं है। और आप इसके थोड़ा सा पीछे आएंगे तो यहाँ दो बॉटल होल्डर्स दिए गए हैं। इसके अलावा ये छोटा सा एक स्पेस दिया गया है, कोई की रखनी हो, और यहाँ पे भी बॉटल स्पेस है या कोई आप सामान रखना चाहें। बट गाड़ी में एक चीज़ की कमी है, गाड़ी में आपको आ, सेंटर आर्मरेस्ट नहीं दिया गया है, जो कि आजकल सब गाड़ियों में एक कॉमन चीज़ है। तो इस पे टाटा को थोड़ा सा विचार करना चाहिए। अब मैं आपको गाड़ी के कुछ फीचर्स के बारे में बताना चाहूँगा। जैसे गाड़ी का एक्स शोरूम जो है वो six lakh fifty seven thousand से सेवन लाख नाइन थाउजेंड का है। गाड़ी में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि दो ही वेरिएंट है, एक ऑटोमेटिक एक Manual. और इसके अलावा गाड़ी का फ्यूल टाइप ओनली पेट्रोल है अभी के लिए। इसके अलावा गाड़ी का जो इंजन है वो 1.2 लीटर रेवाट्रॉन इंजन है। इसके अलावा power 85 bhp, torque 113 Nm, boot space 242 litre, गाड़ी तीन सिलेंडर और चार वॉल्व से इक्विप्ड है। इसके अलावा फ्यूल टैंक 35 लीटर है, ग्राउंड क्लियरेंस 181 मीटर है। नॉर्मल टियागो में ये 170 mm है, तो 11 mm की एक्स्ट्रा स्पेस दी गई है, जिससे कि काफ़ी जगह ये फ़ायदा करने वाली है आपको इंडियन रोड्स के हिसाब से। तभी इसका नाम आई थिंक क्रॉसओवर दिया गया है। और अब हम बात करें कुछ बेसिक फीचर्स जो गाड़ी में ऑलरेडी आते हैं। A B S plus E B D plus दो एयरबैग, ये मैंडेटरी हैं, तो ये गाड़ी में है ही। इसके अलावा जो ये जो म्यूज़िक सिस्टम आप देख रहे हैं, ये सेवन इंच म्यूज़िक सिस्टम है और एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले ये मैं बता चुका हूँ, इस गाड़ी में ऑलरेडी दिए गए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें front and rear skid plate इसमें गाड़ी में दी गई है। गाड़ी की जो लेंथ है वो अगर पर्टिकुलर मैं बात करूं तो 37 mm ज़्यादा है नॉर्मल टियागो से। और गाड़ी में रूफ रेल्स हैं, गाड़ी में रिवर्स पार्किंग कैमरा है जो मैं अभी आपको चेक करा दूंगा। और गाड़ी में ऑटो एसी और एलॉयज़ व्हील नहीं है जो कि Tata Tiago में मिलते हैं। इसके अलावा गाड़ी में आर्मरेस्ट नहीं है जो मैं अभी आपको बता चुका हूँ। ये गाड़ी डुअल टोन में है, पुश स्टार्ट बटन है, ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। यहाँ आप देख सकते हैं पुश स्टार्ट बटन दिया गया है और रियर वाइपर दिए गए हैं, डिफॉगर दिए गए हैं। इसके अलावा गाड़ी में सीट बेल्ट वार्निंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ सीट्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, नॉर्मल टियागो से काफ़ी इंप्रूव करा है। और साइड में बॉटल होल्डर्स हैं दोनों तरफ, तो गाड़ी में काफ़ी चीज़ें इंप्रूव की गई हैं और ये एक बेहतर क्रॉसओवर बन सकती है इस प्राइस रेंज के।
चलते हैं गाड़ी के बैक सीट की तरफ। आ, गाड़ी की बैक सीट काफ़ी अच्छी लग रही है, एक बार बैठ के देखते हैं। गाड़ी की बैक सीट काफ़ी अच्छी है, कंफर्टेबल है और मैं ऑलरेडी Tata Tiago में बैठ चुका हूँ, बट Tata Tiago NRG की NRG की सीट्स काफ़ी बेहतर हैं, काफ़ी कंफर्ट है। आप अगर लॉन्ग ड्राइव्स में जा रहे हैं या थोड़ा सा उबड़ खाबड़ रोड भी है तो ये गाड़ी आपको तंग नहीं करेगी, आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। प्लस गाड़ी की सिटिंग कंफर्ट बहुत अच्छी है। गाड़ी की बैक सिटिंग काफ़ी कंफर्टेबल है। आप देख सकते हैं मेरी हाइट 5'10 है और मैं यहाँ इजीली बैठ पा रहा हूँ। और तीन लोग थोड़ा सा धस के बैठेंगे, बट एक बच्चा बैठ सकता है और पीछे दो बड़े लोग बैठ सकते हैं। और मेरा हेड हेडरूम भी देखें तो काफ़ी अच्छा है, तो इसमें भी कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। तो गाड़ी एक तरीके से काफ़ी अच्छी बनाने की कोशिश की गई। Thank you for watching this video. Like करिए, Share करिए और Subscribe करिए।